आम बजट 2023 पेश नए टेक्स लेप की घोष्णा साथ लाग रुपे की आए पर कोई टेक्स नहीं केंद्री वित्तमंत्री निर्मदा सीता रमण ने बुद्वार को 2023-24 के लिए नए टेक्स लेप की घोष्णा किये इस नई आएकर विवस्ता के तहट सालाना साथ लाग रुपे तक की आए पर कोई टेक्स नहीं देना होगा सीता रमण ने संसद में 2023-24 के लिए केंद्री बजट पेश करते हुए का वर्तमान में पांच लाग रुपे तक की आए वाले किसी भी आएकर का भुकतान नहीं करते हैं मैंने नई कर विवस्ता में कर छूट की सीमा को बढ़ा कर साथ लाग रुपे करने का प्रस्ताव दिया है तीन लाग रुपे से छे लाग रुपे तक की कुल आए पर पांच प्रतिशत टेक्स लगेगा 6,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00 प्रतिशत टेक्स देना होगा आम बजट पर प्रतिग्रिया देते हुए प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा अमरत काल का पहला बजट विक्षित भारत के विराट संकल्प को पूरा करने के लिए एक मजबूत निव का निर्मान करेगा ये बजट वन्चीतों को वरियत पूरा देता है ये बजट आज की आकांशी समाज गाओं गरीब किसान मद्यमवर्ग सभी के सपनों को पूरा करेगा कि अम्रित काल का ये पहला बजट विक्षित भारत के विराट संकल्प को पूरा करने के लिए एक मजबूत निव का निर्मान करेगा ये बजट वन्चीतों को वरियता देता है ये बजट आज की एस्पिरेशनल सुसाइटी गाओं गरीब किसान मद्यमवर्ग सभी के सपनों को पूरा करेगा मैं फित्न मंत्री निर्मला जी और उनकी टीम को इस अईतियासिक बजट के लिए बढ़ाई देता है खासखबर.com के लिए सतेंदर शुक्ला की रिपोर्ट